मेरे प्यारे बच्चों, क्या हाल है? कैसे हो? स्वस्थ हो ना? चलो, अच्छी बात, जहाँ रहो बेटा, स्वस्थ रहो, मस्त रहो और पढ़ते रहो। आज हिंदी का छठवां पाठ पढ़ाने जा रहे हैं। पाठ का नाम है गुरु नानक। पाठ का नाम है गुरु नानक। आज से लगभग 500 वर्ष पहले की बात है। पंजाब के तलवंडी नामक गांव में एक पटवारी रहते थे। उनके घर गुरु नानक का जन्म हुआ था। गुरु नानक जब छोटे थे तब उनके पिता ने उन्हें एक पंडित जी के पास पढ़ने के लिए भेजे। जब गुरु नानक पढ़ने गए तो पंडित जी ने बताया कि बेटा ओम लिखो। गुरु नानक पंडित जी की बात सुन करके पूछे, पंडित जी ओम का क्या अर्थ होता है, क्या मतलब होता है? पंडित जी बोले, देखो बेटा, जब तुम बड़े हो जाओगे तो स्वयं इसका अर्थ समझ जाओगे। गुरु नानक बोले, पंडित जी ओम का अर्थ तो ईश्वर होता है। गुरु नानक की बात सुनकर के पंडित जी दंग रह गए और फिर गुरु नानक के पिता से बोले कि आपका लड़का तो इस तरह का है, ऐसे ऐसे बात कर रहा है। पटवा फिर से पटवारी अपने लड़के को एक मौलवी साहब के पास अरबी पढ़ने के लिए भेजे कि जाओ अरबी फारसी की जानकारी उनसे कर लो। जब गुरु नानक मौलवी साहब के पास पढ़ने गए तो मौलवी साहब ने बताया, बेटा अलिफ लिखो। जब गुरु नानक पूछे, मौलवी साहब अलिफ का क्या अर्थ होता है? गुरु नानक ने जब यह प्रश्न पूछा तो मौलवी साहब फिर वही पंडित जी की तरह से बोले, बेटा बड़े हो जाओगे तो इसका अर्थ स्वयं समझ जाओगे। गुरु नानक ने कि यह बात सुन करके फिर देखो मौलवी साहब क्या कह रहे हैं कि गुरु नानक बोले कि अलिफ का अर्थ यानी अल्लाह। यह बात जो जगत का सृजनहार, जो जगत को बनाता है वह अल्लाह। यह बात सुन करके मौलवी साहब हैरत में पड़ गए।
फिर वो भी पटवारी जी से बोले कि आपका लड़का ऐसे ऐसे है, ऐसा ऐसा क्वेश्चन कर रहा है, ऐसा प्रश्न कर रहा है। यह बात सुन करके उनके पिता गुरु नानक को कई तरह के काम करने के लिए कहे, खेती गृहस्थी के काम करने के लिए कहे, उसमें भी इनका मन नहीं लगा। फिर कहे कि चलो अब इसमें तुम्हारा तुम नहीं कर पाओगे, चलो एक दुकान पर तुमको एक बनिए के पास बैठा रहे हैं। वहाँ बनिए के पास तुम बैठ करके कपड़े की मोल तोल करना। मोल तोल में गुरु नानक का थोड़ा भी मन नहीं लगा। वे क्या करते थे? दिन रात ईश्वर का भजन करते थे। यह देख करके फिर पटवारी जी हैरत में पड़ गए कि भाई इस लड़के का क्या होगा जो कोई काम नहीं कर रहा है, किसी भी काम में इसका मन नहीं लग रहा है। चलो अब आखिरी उपाय ये है कि इसकी शादी कर दिया जाए। जब पटवारी जी ने लड़के की शादी की, क्या हुआ? उसमें भी इनका मन नहीं लगा। इनसे इनके दो पुत्र हुए, लेकिन फिर ये घर द्वार छोड़ करके घूम घूम करके देश देशाटन करने लगे और ज्ञान का बात करने लगे। वे अपने ज्ञान से चाहते थे कि रूढ़िवादियों को और अंध अंधविश्वासों को, जाति भेदभाव को मिटा दें। कहीं भी ये जाते थे, संत संन्यासी महात्मा जो भी मिलते थे उनसे ये अध्यात्म की बात करते थे और हमेशा सदाचार का उपदेश देते थे कि हमेशा अच्छे से रहना चाहिए, सदाचार से रहना चाहिए। अगर किसी के अंदर कोई बुराई होती थी तो वे उसको डांट कर नहीं बोलते थे। उस व्यक्ति को वो अपने पास बिठा लेते थे और क्या करते थे, उसे प्रेम से समझाते थे कि ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए। देखो बच्चों, बहुत जगह ये घूमे, लेकिन क्या इनको हिंदी से बहुत लगाव था। जितना भी उपदेश दिए, जितना भी बात किए, सब किस भाषा में किए? हिंदी भाषा में किए।
आगे चल करके ये हिंदू और मुसलमान दोनों लोगों से प्रेम रखते थे। आगे चल करके क्या हुआ, किसी भी धर्म का ये अपना वो नहीं समझते थे कि ये हमारा धर्म है, ये दूसरे का धर्म है। अपने ज्ञान के माध्यम से अपना जो भी था भरते थे, उनके अंदर अपना ज्ञान भरते थे और अपने ज्ञान से ही उस आदमी को अपने बस में करते थे। यह नहीं कि जोर ज़बरदस्ती नहीं, ये कर, ऐसे करना है, ऐसे रहना है, ऐसे नहीं। चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान, किसी के साथ यह क्या करते थे, प्रेम से बात करते थे। एक बार की बात है, ये घूमते घूमते चले गए, देखे कि एक नदी में सारे लोग खड़े हैं, पंडित जी हैं, जजमान लोग हैं। पंडित जी क्या कर रहे थे, अपने जजमान लोगों को तर्पण करा रहे थे। यह देख करके गुरु नानक उस नदी में प्रवेश किए और अपने दोनों हाथ से पानी को उछालने लगे। पंडित जी जब इनको देखे तो बहुत डांट लगाए, कहे कि ये क्या कर रहे हो, तुम्हें तर्पण करने का ढंग नहीं है, देख नहीं रहे हो कि कैसे हम करा रहे हैं, दिशा कौन सी है। कभी भी तर्पण करना चाहिए तो पूरब की दिशा में करना चाहिए। यह देख करके गुरु नानक बोले, पंडित जी हम तर्पण नहीं कर रहे हैं, अपने दोनों हाथ से जो पानी उछाल रहे हैं वो पानी कहाँ भेज रहे हैं, अपने गांव भेज रहे हैं कि हमारे गांव के खेत में हमारा ये पानी जाएगा। फिर पंडित जी को गुस्सा आ गया। पंडित जी बोले, अरे कैसे हो तुम, तुम्हारे यहाँ से पानी भेजने से दोनों हाथ से पानी भेज दोगे तो तुम्हारे गांव के खेत में चला जाएगा। गुरु नानक फिर पंडित जी से बोले, पंडित जी जब आप पानी यहाँ से तर्पण करा रहे हैं तो दूसरे लोक में आपके और जजमान के पूर्वज को मिल रहा है, तो क्या यहाँ से हम पानी जो भेजेंगे ऐसे करेंगे तो क्या हमारा तो गांव नज़दीक है, इस लोक में है हमारा गांव, तो वहाँ ये पानी नहीं चला जाएगा।
पंडित जी इस बात को बड़े गौर से सुने और इस पर मनन करने लगे कि वास्तव में यह आदमी साधारण आदमी नहीं है, ये कोई ना कोई ज्ञानी है। फिर पंडित जी गुरु नानक से बात किए और इनके बातों को समझे और अपनी बात इनको समझाए। गुरु नानक का वेशभूषा हमेशा मिलता जुलता था। कैसे? कुछ हिंदू लोगों से और कुछ मुस्लिम लोगों से। और इनका वेशभूषा ऐसा था कि वे हिंदू और मुसलमान दोनों के जैसे था। कैसे? ये कलंदरों और फकीरों की जैसे टोपी और पगड़ी, ललाट पर ललाट पर हिंदुओं की जैसे केसर का तिलक, गले में मानकों की माला, शरीर पर बड़ी और बड़ी सी चद्दर, यह इनकी वेशभूषा थी। हिंदू और मुसलमान दोनों लोगों के मिला करके इनका वेशभूषा था। ये हमेशा जा दोनों जातियों का पोशाक और समन्वय किया समन्वय किया करते थे। पोशाक का समन्वय समन्वय किया करते थे। ये दोनों जातियों में एकता की भावना भरना चाहते थे कि दोनों लोगों में एकता रहे। गुरु नानक के दो पुत्र थे। गुरु नानक जब देखे कि अब हम अपने धर्म को क्या करें, अपने जो प्रचार प्रसार कर रहे हैं उसके लिए एक उत्तराधिकारी को बना दें। गुरु नानक के दो पुत्र थे, लेकिन उनको वे अपना उत्तराधिकारी नहीं बनाए। उत्तराधिकारी किसको बनाए? इनके एक लहना नाम का शिष्य था, उसको। यह देख करके क्या हुआ, लोगों में जनतंत्र की भावना फैल गई और जनतंत्र का बीज भी फैल गया कि ऐसे हैं ये गुरु नानक के अपने पुत्रों को न बना करके उत्तराधिकारी किसको बना दिए? अपने शिष्य को बना दिए। यही शिष्य आगे चलकर अंगद नाम से प्रसिद्ध हुआ और जो भी ये बोलते थे, जो कहते थे, ये इनकी भाषा, इनका ज्ञान वही अंगद प्रचार प्रसार करने लगे। और आगे चल कर के ये जो भी भजन, जो भी कीर्तन करते थे, जो पद बनाते थे, वह कहाँ रखा गया है, कहाँ सुरक्षित है, किसमें लिखा गया है? गुरु ग्रंथ साहिब में। गुरु ग्रंथ साहिब में। बच्चों, यही गुरु नानक का जीवन था, यही उनकी बात थी। अब तुम लोग होमवर्क लिखो, होमवर्क दे रहे हैं, होमवर्क अच्छे ढंग से करना और याद करना। फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय, टाटा।